बहुत आदमी को आज पेट में दर्द होना चालू हो गया। कुछ लोग होली मिलन समारोह किए थे, वो होली मिलन समारोह नहीं किए थे, वो टिकट बचाओ सम्मेलन किए थे कि कैसे टिकट बचे। 24 का चुनाव होगा, लड़ा जाएगा। और ये भी सत्य है कि हम जिस गठबंधन में जाएंगे, बिहार में 40 लोकसभा सीट है, और जिस गठबंधन में जाएंगे और जिस लोकसभा सीट पर उंगली रख देंगे वहीं से हम चुनाव लड़ेंगे। 25 का जो जमाना आएगा वो जमाना में नए लीडर आएंगे। नए लीडर में एक आपका भाई, आपका बेटा वो भी रहेंगे, और दो और है जिनको विरासत में मिला है, जो हीरो बनने के लिए बॉम्बे गए, हीरो बन नहीं पाए, फ्लॉप हो गए। दूसरा क्रिकेट खेलने के लिए गए, क्रिकेट में भी फ्लॉप हो गए। तमाम समाज के या सौन समाज के लोग हो, गरीब जो भी हो तबके का, हर इसी जोश जुनून उल्लास के साथ अपने जन्मदिन हर साल मनाएं, और ऐसा भारत हमें देखना है। तो इसलिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे जन्मदिन के अवसर पर आप लोग यहाँ पर उपस्थित हैं, और हमारे मीडिया बंधु भी यहाँ पर उपस्थित है। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि गरीब पिछड़ा समाज का बेटा को आवाज को गांव-गांव तक आप लोग पहुंचाते हैं, और बहुत कम टाइम में बिहार में बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा स्पीड और फाइटर प्लेन से भी ज्यादा स्पीड में वीआईपी पार्टी जिस तरीके से बिहार में और देश में अपनी परचम लहराएं, उसमें सबसे बड़ा योगदान खास करके मीडिया का है। और मीडिया को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बड़का मीडिया का नहीं, छोटका मीडिया का, जिसमें यूट्यूब चैनल ज्यादा है और पोर्टल न्यूज ज्यादा है, और बिहार के पेपर का भी योगदान हमारे प्रति बहुत अच्छा है। और बिहार के रीजनल चैनल जैसे है जी न्यूज हो गया, न्यूज 18 हो गया, ये सब का बहुत अच्छा हमेशा हमें सपोर्ट मिलते रहा। आपको विशेष तौर पे धन्यवाद देता हूँ। मछली चावल का भोज बना है, आप लोग खा के जाइएगा, क्योंकि मेरा जन्मदिन हो तो मछली चावल का भोज ना हो। और देसी मछली का व्यवस्था उमेश जी किए हैं। कतला जो बिहार का फेमस मछली है और मिथिलांचल का फेमस मछली है कतला, इसका व्यवस्था किया गया है। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और मैं देख रहा हूं कि कुछ लोगों को ऐसा लग रहा है कि mukesh sahani जी Muzaffarpur में ही क्यों जन्मदिन मना रहे हैं। बहुत सारे जगह से चर्चा का बाजार गर्म हो गया कि अरे भैया 42 साल का जन्मदिन पूरा हुआ है, 43 में मैं आज इंटर कर गया हूं, और लोगों को लगता है कि शायद mukesh sahani जी को चुनाव लड़ना होगा, इसलिए Muzaffarpur में जन्मदिन मना रहे हैं। तो खैर ऐसी कोई बात नहीं है।
सिर्फ चुनाव लड़ना ही हमारा मकसद नहीं है, मैं यह स्पष्ट करना चाहता हूं, क्योंकि बहुत आदमी को आज पेट में दर्द होना चालू हो गया। कुछ लोग होली मिलन समारोह किए थे, वो होली मिलन समारोह नहीं किए थे, वो टिकट बचाओ सम्मेलन किए थे कि कैसे टिकट बचे। तो मैं किसी का टिकट पे दावा करने के लिए नहीं आया हूं। और यहाँ पे आज जन्मदिन मनाने का उद्देश्य ये नहीं है कि मैं चुनाव लड़ूंगा ही। निश्चित तौर पे हमारी पॉलिटिकल पार्टी है और चुनाव पार्टी को लड़ना होता है, और पार्टी जब सत्ता पावर में आता है तो ही हमारा हर विचारधारा पूरा होगा। तो पार्टी का लक्ष्य तो है चुनाव लड़ना, लेकिन सिर्फ चुनाव लड़कर विधायक मंत्री बनना ये सपना हमारा नहीं है। हमारा सपना है कि हमारा समाज कैसे मजबूत हो। आज तक तकरीबन आजादी से लेकर अब तक तकरीबन 50 से अधिक विधायक बने, मंत्री बने, सांसद बने, केंद्र तक मंत्री बने, लेकिन आज तक इस समाज का भला नहीं हुआ और वो अपना भी भला नहीं कर पाए। हम कहते वो अपने रिश्तेदार का भी भला नहीं कर पाए, वो समाज को क्या भला कर पाएंगे। हमें ऐसा नेता नहीं बनना है, हमें बनना है आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी जैसा। उसमें भले 2, 4, 5 साल जो समय लगे, 10 साल लगे, लेकिन बनना है तो ऐसे नेता बनना है। बनना है तो मुलायम सिंह जी जैसा बनना है, बनना है तो नीतीश कुमार जी जैसा बनना है। लीडर बनना है, लॉर्डर नहीं बनना है कि अपने कंधे पे सब नेता को लेके और घूमो, नहीं, लीडर बनना है। और निश्चित तौर पे चुनाव की बात है तो 24 का चुनाव होगा, लड़ा जाएगा। और ये भी सत्य है कि हम जिस गठबंधन में जाएंगे, बिहार में 40 लोकसभा सीट है, और जिस गठबंधन में जाएंगे और जिस लोकसभा सीट पर उंगली रख देंगे वहीं से हम चुनाव लड़ेंगे, इसमें भी कोई किंतु परंतु नहीं है। तो इसलिए हमें टिकट के पीछे हमें नहीं भागना है, हम अपने एजेंडा के पीछे भागना है। और हमारा मुख्य उद्देश्य है निषाद समाज को आरक्षण मिले, क्योंकि उनके हक अधिकार के लिए मैं लड़ाई लड़ना चालू किया और उसी के दम पर, उसी के सहयोग से मैं आज इस मुकाम तक पहुंचा हूं। पहले निषाद का बेटा ने हमें हीरो माना, भाई माना, अपना माना। उसके साथ साथ आज तमाम पूरे बिहार के हर जाति वर्ग के लोग, हर धर्म के लोग आज अपना नेता मानने लगा है। तो विशेष तौर पे निषाद समाज का जो एजेंडा है आरक्षण, वो तो निश्चित तौर पे वो हमारे मुख्य मैनिफेस्टो में है, वो तो हमें करना ही है। साथ ही हमारा बिहार का जो आज का जो पिक्चर है वो हमें बदलना है, उसके ऊपर हमें मेहनत करना है। क्योंकि मैं खुद एक गरीब परिवार में जन्म लिया, 18 साल में मुझे घर से बाहर मुंबई जैसे शहर जाना पड़ा मामूली सी मजदूरी करने के लिए। तो मैं नहीं चाहूंगा कि मेरा बिहार के युवा अपनी जवानी दूसरे प्रदेश में गंवाए, अपने बूढ़ा माँ बाप को छोड़कर दूसरे राज्य में जाए और उसको अपने राज्य में नौकरी मिले, उसको रोजगार हो, और खास करके छोटे जो व्यवसायी है 10,000 20,000 पर महीना कमाने वाला, वो उसको अपने राज्य में मिले। ये व्यवस्था को बदलने के लिए मैं आज बिहार में लड़ाई लड़ रहा हूँ। तो इसलिए साथियों, आने वाला समय में बिहार के हर जाति वर्ग में अपने लोगों का आस्था विश्वास मजबूती से वीआईपी पार्टी में जुड़ रहा है। निश्चित तौर पे हम लोग काम करेंगे। आने वाला समय में अभी एक जनरेशन का बहुत बड़ा गैप होने वाला है। अभी तक तो हमारे नीतीश जी, लालू जी, मांझी जी, उपेंद्र कुशवाहा जी, सुशील मोदी जी, ये सब नेता का एक जमाना है। खास करके 75 में जो लोग आंदोलन के तहत जो नेता बिहार में बने, उसका जमाना आपका अभी चल रहा है। लेकिन आने वाले समय में बहुत जल्दी 1-2 साल के अंदर में ये जमाना खत्म होगा। 24 जाते जाते ये जमाना खत्म हो जाएगा और 25 का जो जमाना आएगा वो जमाना में नए लीडर आएंगे। नए लीडर में एक आपका भाई, आपका बेटा, वो भी रहेंगे, और दो और है जिनको विरासत में मिला है, जो हीरो बनने के लिए बॉम्बे गए, हीरो बन नहीं पाए, फ्लॉप हो गए। दूसरा क्रिकेट खेलने के लिए गए, क्रिकेट में भी फ्लॉप हो गए, वो सफल नहीं हो पाए। और एक तीसरा मजदूर बन के मुंबई में गए और मुंबई में मैंने झंडा गाड़ा और उसके बाद बिहार आया हूं। तो समय आएगा जब एग्जाम देने का जनता के बीच में समय आएगा, तो उसके लिए भी हम रेडी हैं, पहले से तैयारी करके बैठे हैं। उस समय में जनता के बीच में बात रखा जाएगा। तो आने वाला समय जो नए लीडर का होगा उसमें मजबूती से आपका भाई, आपका बेटा, आपका भाई, अपना दोस्त वहां पे मजबूती से मुकाबला उस समय का करेंगे और बिहार में एक बदलाव लाने का काम करेंगे। इसलिए आप तमाम हमारे यहाँ पे मंच पे और हमारे सभागार में जितने भी उपस्थित हैं, आप सभी को विशेष तौर करके मैं धन्यवाद देता हूँ कि आप सभी लोगों ने आप हमारे जन्मदिन पे यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। आप हमें जन्मदिन के अवसर पे आप हमारे लंबे उम्र का कामना करने के लिए उपस्थित हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और तमाम सभी नेता को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से हमारे ऊपर वाले से प्रार्थना करें हमारी उम्र लंबा हो और संघर्ष करने का क्षमता हमें मिले। कहीं पे मन ऐसे भटके नहीं कि लोभ लालच में अपने फायदे के लिए एक कोई दूसरा ट्रेन पकड़ ले। जो मेरा जिस जोश से हम बिहार में आए, जो उद्देश्य लेके आए, भगवान से वही मनाइए कि जो हमारा उद्देश्य है वो उद्देश्य पे हमेशा हम कायम रहे और उस उद्देश्य के साथ आगे बढ़ते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथी को, बहुत बहुत।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।